शासकीय जमीन पर हो रहे अतिक्रमण के चलते गांव का विकास बाधित हो गया है। अतिक्रमणकारियों के हौसले इतने बुलंद है कि वे बेरोक टोक खाली मैदान से लेकर तालाब, शमशान घाट परिसर, गौचर जमीन पर भी कब्जा कर रहे हैं। दिन ब दिन बढ़ रहे वही फुटपाथ पर अतिक्रमण के चलते लोगों का पैदल चलना दूभर हो जाता है। लोगों को मूलभूत सुविधाओं से भी वंचित होना पड़ रहा है। गांव की तस्वीर व तकदीर बदलने पंचायत प्रतिनिधियों द्वारा विकास कार्यों को गति प्रदान करने का प्रयास किया जाता है, लेकिन शासकीय जमीन पर अतिक्रमण होने से विभिन्न विकास कार्य बाधित हो रहे हैं। गांव के सुजान नागरिकों द्वारा शिकायत के बावजूद अधिकारियों द्वारा अतिक्रमण करने वालों के खिलाफ कार्रवाई नहीं किए जाने से उनके हौसले बुलंद हो गए हैं। गांव के अन्य लोग भी इन अतिक्रमणकारियों के गलत कार्यों का अनुकरण करने लगे हैं। अतिक्रमण गांव के विकराल समस्या बन गई है। शासन प्रशासन के उदासीन रवैये के चलते गांव के लगभग 50 से 60 प्रतिशत लोग अतिक्रमण कर शासकीय जमीन को हड़प चुके हैं। ऐसे लोगों को गांव के विकास से कोई सरोकार नहीं है। अतिक्रमण को रोकने गांव स्तर पर किए जा रहे प्रयास भी महज इसलिए सफल नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि अतिक्रमणकारियों की तादाद गांव में ज्यादा है। जनप्रतिनिधि खुद इस कार्य में संलिप्त रहते हैं, जिस कारण अतिक्रमण के मामले में चुप्पी साध लेते हैं। जिले के अधिकांश गांव में अतिक्रमणकारियों की फौज है। एक की देखा देखी दूसरे तीसरे के कारण गांव में ना तो जगह बच पाई है, न ही खेल मैदान बचा है। ईसासनी ग्राम पंचायत में जहां वहां मैदान था, जिसमें आज मकान व दुकान बन गया है। अतिक्रमण की शिकायत अधिकारियों से की जा चुकी है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होने पर अतिक्रमणकारियों के हौसले बुलंद हो गए हैं। गांव में कई लोग सरकारी जमीन में मकान बना लिए हैं और गांव के कई लोग अतिक्रमण का अनुकरण कर रहे हैं। अतिक्रमण हटाने के लिए शासन प्रशासन का सहयोग जरूरी है। इस समस्या से निपटने ठोस पहल करनी चाहिए। पंचायत के सरपंच अरविंद ढोने, इन्होंने हाल ही में कुछ अतिक्रमणकारियों पर कार्रवाई कर अतिक्रमण मुक्त किया। बावजूद इसके पुनर् रात भर में उसी जगह पर अतिक्रमण हुआ है। अब देखना यह है कि अतिक्रमण पर कार्रवाई की दिशा क्या होगी। INBCN news के लिए हिंगना से आशीष गुंडाने की रिपोर्ट।